हेलो दोस्तों नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे दोस्तों। स्वागत है sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ राजस्थान भूगोल डिस्कस करने जा रहा हूँ। राजस्थान भूगोल के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोगों ने जो पिक किए हैं वो हम लोग आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी विशेषज्ञ क्वेश्चन है, ये विशेष क्वेश्चन है दोस्तों जो विशेषज्ञों के द्वारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ही आपको जो प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो राजस्थान भूगोल जो है दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। इसमें जितना आप इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे ये सब्जेक्ट आपको उतना ही इंटरेस्टिंग लगेगा और जितना आप इसको बोरिंग समझ के पढ़ेंगे ये सब्जेक्ट आपको उतना ही बोरिंग लगेगा, ठीक है ना। देखो कोई भी एग्जाम क्रैक करने के लिए आपके पास एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। क्वेश्चन तो अपने डिस्कस कर लेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपके साथ कुछ डिस्कस करना चाहता हूँ। आपको कोई भी एग्जाम अगर क्वालिफाई करना है, क्रैक करना है, तो आपके पास एक क्या होनी चाहिए, स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, है ना। जैसे कि मान लो आप युद्ध के मैदान में जा रहे हो, आपको युद्ध के मैदान में उतार दिया, आपको बंदूक चलानी आती नहीं है, आपको हथियार नहीं चलाने आते हैं, तो आपका युद्ध के मैदान में डट के रहने कोई फ़ायदा नहीं है, आपके लिए भाग जाना वहाँ पे उचित होता है ना, आप लोग भाग ही जाते हो। अब इसके लिए हमें क्या करना है, हमें युद्ध के लिए पूरा प्रिपेयर होकर जाना पड़ता है, परिपक्व होकर जाना पड़ता है। परिपक्व का मतलब क्या है दोस्तों, कि युद्ध में जाने से पहले पूर्ण रूप से तैयार होकर जाना पड़ता है। उसी तरह से आप सब्जेक्ट जो भी पढ़ते हो उसके लिए आपके दिमाग को आपको पूर्ण रूप से तैयार करना पड़ता है, ठीक है ना। तो बातें मैं आपको बताता रहूँगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। राजस्थान भूगोल क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। हाँ, सबसे पहले ग्लोब है। भूगोल क्या है दोस्तों, भूगोल का मतलब क्या है, सबसे पहले बेसिक बात मैं आपको बताता हूँ। वैसे मैंने काफ़ी सारी वीडियोस डाल रखी है, आप देख लेना प्लेलिस्ट के अंदर। भूगोल जो अर्थ है उसके इस छोर से और इस छोर का अध्ययन और इस छोर से इस छोर का अध्ययन, यानी जो पृथ्वी है उसके इन सभी छोरों का अध्ययन जो है ये वाला, ठीक है ना, ये क्या कहलाता है दोस्तों, भूगोल कहलाता है। यानी कि अगर आप यहाँ से देखो नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, यानी कि उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, इन चारों दिशाओं का जो अध्ययन है, ठीक है ना दोस्तों, जो इन चारों दिशाओं की जो स्टडी है उसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, भूगोल बोलते हैं, ठीक है ना। भूगोल, भूगोल क्या है, धरती, पृथ्वी, धरा, भू इत्यादि, इन सभी की स्टडी करना, अध्ययन करना भूगोल कहलाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। भूगोल के अंदर अलग-अलग प्रांत होते हैं, उनसे क्वेश्चन आते हैं। जैसे आप यहाँ पे देखो, ऐसे ये प्रांत बना हुआ है, ठीक है ना, इधर ये प्रांत है छोटे मोटे, ये प्रांत है, तो इन सभी का एक अपना अलग भूगोल होता है। उसी तरह से हमारा जो राजस्थान है उसका भी एक अलग भूगोल है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सेवन, धामन, मुरात आदि किस प्रकार की वनस्पति वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ये तीनों के तीनों जो है दोस्तों वो वनस्पति वर्ग है, ठीक है ना। वनस्पति आप सभी को पता है, I know, किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना।
तो सेवन धामन मुराद ये किस वनस्पति वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं दोस्तों घास के अंतर्गत। किसके अंतर्गत आते हैं? घास के अंतर्गत। जो घास फूस होता है उसमें की तीन जो किस्में हैं उसकी, एक है सेवन, एक है धामन, एक है मुराद, ठीक है ना। सेवन, धामन और मुराद, ठीक है, क्लियर दोस्तों। तो सी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि घास। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार राज्यों में कुल क्षेत्रफल की वन भूमि कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रीय वन नीति ने यह कहा था कि जो आपके जो राज्य हैं उनमें कुल क्षेत्रफल की वन भूमि जो है वो आपकी तैंतीस प्रतिशत होनी चाहिए, तैंतीस प्रतिशत होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। यानी कि मान लो आप अगर एक लाख स्क्वायर किलोमीटर का आपका राज्य है तो उसके अंदर आपकी तैंतीस हजार किलोमीटर वर्ग जो है वो आपके जो है वन के अंतर्गत आने चाहिए, यानी कि इतने वन आपके राज्य में टोटली होने चाहिए। ये किसने कही थी दोस्तों ये बात? ये राष्ट्रीय वन नीति ने कही थी, ठीक है ना। तो तैंतीस परसेंट इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, थार का कल्प वृक्ष कहा जाने वाला वृक्ष कौन सा है? तो थार का कल्प वृक्ष किसे कहते हैं दोस्तों? आप सभी को पता है खेजड़ी को कहते हैं, ठीक है ना। और खेजड़ी से जुड़ा हुआ है आपका चिपको आंदोलन, ठीक है ना। चिपको आंदोलन ये भी खेजड़ी से जुड़ा हुआ है दोस्तों। आप जब भी पढ़ते हो तो सब्जेक्ट आपको बोरिंग क्यों लगता है? आपको जड़ बताऊं एक, बोरिंग क्यों लगता है? क्योंकि आप लोग उसकी जड़ पे नहीं जाते हो। अब आपने पढ़ लिया खेजड़ी, चल ठीक है यार पढ़ लिया खेजड़ी है। अब खेजड़ी को रिलेट करो किससे? चिपको आंदोलन से, आपको पता लग जाएगा, है ना। वृक्ष को, वृक्ष का की कटाइयों को रोकने के लिए जो आंदोलन चलाए गए थे। अब देखो यहाँ से इस बात को रिलेट करके पढ़ो तब आपको मजा आएगा ना, तब आपको मजा आएगा। आप सीधा बस रट्टा मार दो, थार का कल्प वृक्ष क्या है? खेजड़ी है जी, चलो जी डी इसका क्या जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ऐसे नहीं रट्टा मारना, देखो कि कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जो अपने एक तीर से दो नहीं दो हजार निशाने लगा सकते हैं। कैसे कि डी खेजड़ी, खेजड़ी से बात आती है इमरती बाई की। अब इमरती बाई कौन थी? वो जिन्होंने वृक्षों को रोकने के लिए जो खेतड़ी गांव है वहां पे वृक्षों की कटाई हो रही थी, उसको रोकने के लिए उन्होंने आनंद, आंदोलन चलाया था। वो वृक्षों से लिपट गई थी, उन्होंने वृक्ष बचाओ का अभियान चलाया था। इसी की वजह से जो चिपको आंदोलन है वो स्टार्ट हो गया था, ठीक है ना। चिपको आंदोलन जो है वो स्टार्ट हो, हो गया था। और इसी तरह से जो उत्तराखंड है उसके गढ़वाल समुदाय जो है वो भी चिपको आंदोलन में पार्टिसिपेट करने लगे थे। अब देखो एक क्वेश्चन था छोटा सा, कितना बड़ा कोरिलेट किया मैंने, तो आपको कहीं दिक्कत आई नहीं आई? तो इसी तरह से कोरिलेट करके पढ़ना सीखो दोस्तों, ठीक है ना। तो डी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस नदी को स्थानीय भाषा में वन की आशा कहा जाता है? आप सभी को पता है ये, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार डिस्कस भी किया है, ठीक है ना। तो किसको कहा जाता है दोस्तों? बनास नदी, बी फॉर बनास, बनास नदी जो है उसको वन की आशा कहा जाता है। अच्छा अब आपका क्वेश्चन होगा, सर जी हमें याद कैसे रहेगा, नदियां इतनी है। अरे एक बात देखो यार, थोड़ा सा कोरिलेट करके देखो। कोरिलेट का मतलब होता है संबंधित करना, ठीक है दोस्तों। कोरिलेट का मतलब संबंधित करना। संबंधित आप कैसे करोगे? देखो वन की आशा, और ये क्या है? बनास, वन आस, यानी कि वन की आस और वन की आशा, एक ही बात है ना। तो जो नदी वन की आशा है वो नदी बनास है, और जो नदी बनास है वो नदी वन की आशा है। हो गया ना कोरिलेट, ठीक है ना। तो बीस का क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ऐसे पढ़ा करो यार, ऐसे पढ़ोगे तो आपको मजा भी आएगा पढ़ने में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजस्थान के जिलों में कौन सा एक अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का एक भाग है? तो बारह, बारह क्या है, ठीक है ना, अति आर्द्र जलवायु का भाग है, ठीक है ना। तो डी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऊपरमाल क्या है? ऊपरमाल क्या है दोस्तों? ऊपरमाल है चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा के बीच की जो पठार भूमि है, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा के बीच की जो पठार भूमि है, जैसे यहाँ चित्तौड़गढ़ है, C for Chittorgarh, B for Bhilwara, इसके जो बीच की जो ये जो पठार भूमि है, पहाड़ी एरिया जो है, ये क्या है दोस्तों? इसे बोलते हैं ऊपर माल, ठीक है ना, ऊपर माल, ठीक है ना। क्लियर, आगे बात समझ में? याद कैसे रखोगे? देखो चित्तौड़गढ़ के लोग बोले हमें माल रखना है जी, भीलवाड़ा वाले बोले हमें भी रखना है, तो इन्होंने डिस्कस किया, पंचायतें इन्होंने डिस्कस किया, बीच में जो खाली जगह पर यह पठारी एरिया है वहाँ पे आप इसके इस एरिया के ऊपर आप अपना अपना माल रख लो, बांट लो एरिया को, ठीक है ना। तो चित्तौड़गढ़ वाले ने माल रखा ऊपर, भीलवाड़ा वालों ने माल रखा ऊपर, तो ये क्या बन गया? ऊपर माल। दोनों का माल ऊपर पड़ा है जी, माल मतलब सामान, ठीक है ना, जो आपको डाउन में इकट्ठा करते हो। तो बीस का क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा के बीच की पठार भूमि, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की आदिवासी जनजातियां मुख्यतः राज्य के किस भौगोलिक क्षेत्र में निवास करती हैं? राजस्थान राज्य की जो आदिवासी जनजातियां हैं दोस्तों, वो राज्य के अरावली पर्वतीय प्रदेशों में निवास करती है। आदिवासी जनजातियां आपको पता ही है दोस्तों, जो पहले जंगलों में रहते थे और अभी भी जंगलों में रहते हैं, बट पहले और अब में फ़र्क क्या हुआ है? पहले वो अनमेच्योर्ड थे, यानी कि पहले वो पूर्ण रूप से परिपक्व नहीं थे, अब वो पक्व हैं, ठीक है ना। यानी कि अब उन, उनमें मतलब कि सभ्यता है, उनकी खुद की शिक्षा है, खुद के संस्कार हैं, पहले उन्हें इन बातों का ज्ञान नहीं था, ठीक है ना। तो सी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आदिवासी जनजातियां हैं, रहती कहाँ है? जंगलों में रहती है। कहाँ रह रही है? अरावली पर्वतीय प्रदेश में ज़्यादातर राजस्थान राज्य की आदिवासी जनजातियां रहती है। तो सी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की बारहमासी नदियां कौन कौन सी है? राजस्थान की बारहमासी नदियां जो है दोस्तों वो है चंबल और माही, ठीक है ना, चंबल और माही। बारह मासी, मासी से माही याद रखो, ठीक है ना, मा, मासी से माही याद रखो। अब माही के साथ क्या है? चंबल है, तो चंबल और माही, ठीक है ना। बारह मासी का मतलब क्या होता है दोस्तों? ये बारह महीने जो है वो प्रवाहित होती हैं, इनमें जो जलधारा है वो बारह महीने यानी कि बारह महीने हफ्तों के साथ तो दिन हमेशा चलती रहती है, इसलिए इन्हें बोलते हैं बारहमासी नदियां हैं, ठीक है ना। और चंबल और माही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जिले में सर्वाधिक परती भूमि है, जिसके ऊपर मतलब दोस्तों परत जम जाती है, ठीक है ना, भूमि के ऊपर परत जमना परती भूमि कहलाती है। तो निम्नलिखित में से कौन से जिले में सबसे ज़्यादा अधिक परती भूमि है? परती भूमि है तो दोस्तों ये जो है आपकी वो है जोधपुर के अंदर। कहाँ है दोस्तों? जोधपुर के अंदर, ठीक है ना, क्लियर। तो ये इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, पहली बात तो इस चैनल पे दो प्लेलिस्ट हैं, वन रक्षक वनपाल मैथ दो नाम से और एक है राजस्थान वन रक्षक एग्जाम 2020 के नाम से। ये दोनों प्लेलिस्ट आपको देखनी चाहिए हर हाल में, क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। और जो भी नई वैकेंसी आती है ना, अच्छा उसकी आपको कहाँ मिलेगी वीडियो, उसकी मिलेगी सर एग्जाम्स इन्फॉर्मेशन नाम से एक प्लेलिस्ट है यहाँ पे, एग्जाम्स इन्फॉर्मेशन, उसके अंदर आप सभी वैकेंसीज के बारे में चेकआउट कर सकते हो, ठीक है ना। और मेरे से जुड़ना चाहते हो, कॉन्टैक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, व्हाट्सएप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ग्रुप के अंदर अगर आप ऐड होना चाहते हो तो हमारा एक ग्रुप है, ठीक है ना, उसके अंदर आप ऐड हो सकते हो, ठीक है। और कमेंट आप प्यारा सा करना दोस्तों, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी नस्लें राजस्थानी भेड़ों से संबंधित नहीं है? राजस्थानी भेड़ों से संबंधित दोस्तों सुरती और मुर्रा जो है वो राजस्थानी भेड़ों से संबंधित नस्ल नहीं है, क्योंकि मुर्रा जो आपको पता है भैंस की नस्ल होती है, कहाँ पाई जाती है? ज़्यादातर हरियाणा प्रांत के अंदर ज़्यादातर पाई जाती है, ठीक है ना, मुर्रा नस्ल की चोटी। चोकला मगरा है, सोनाड़ी खेरी है, नाली पुगल है, लेकिन सुरती और मुर्रा जो है दोस्तों राजस्थानी भेड़ों की नस्ल नहीं है, तो डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज राजस्थान भूगोल के बहुत ही प्यारे प्यारे और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। कैसे लगे, अच्छी लगी हो वीडियो तो दोस्तों सब लोगों तक शेयर कर देना, ठीक है ना। और प्यारा सा एक लाइक तो आपका बनता है और एक प्यारा सा कमेंट आप लिख देना, ठीक है दोस्तों। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, ज्वाइन कर लो, और पहली बार आने अगर आपने विजिट किया तो आपका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद कि आपने विजिट किया है, और जो रेगुलरली वीडियोस देख रहे हैं उनको भी बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, ठीक है दोस्तों। तो कैसे लगी वीडियो कमेंट का मुझे वेट रहेगा, आप कमेंट करना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।